तो दोस्तों आज 25 सितंबर 2022, कल 26 सितंबर मंडे से एक नया ट्रेडिंग वीक शुरू होने जा रहा है। तो आज इस वीडियो में मैं आपको रिकमेंड करूंगा कुछ इंपॉर्टेंट शेयर्स के ऊपर, कुछ इंपॉर्टेंट सेक्टर्स के ऊपर। कल जब बाजार ओपन होगा यानी शार्प नौ बज के पंद्रह मिनट पे आपका कड़ी नज़र होना चाहिए ये सारे शेयर्स के ऊपर भी, ये सारे सेक्टर्स के ऊपर भी, क्योंकि या तो इसमें बहुत ही ज़्यादा तेज़ी देखने को मिलेगा या तो बहुत ही ज़्यादा गिरावट देखने को मिलेगा और उसके पीछे प्रॉपर रीज़न भी है जो कि आगे वीडियो में हम कंप्लीटली डिस्कशन करेंगे। अब चले बिना किसी टाइम वेस्ट किए फटाफट हम देख लेते हैं कि कौन कौन सी कंपनी का शेयर, कौन कौन सी सेक्टर जो कि मैं आपको कल के लिए सिर्फ और सिर्फ नज़र रखने की रिकमेंड दे रहा हूँ। बाई सेल करना आपके ऊपर है, बट नज़र जरूर रखना दोस्तों। तो दोस्तों सबसे पहले आपके सामने ओपन है निफ्टी फिफ्टी की वेटेज के रिपोर्ट के ऊपर। तो ऑब्वियसली दोस्तों निफ्टी फिफ्टी में जो टॉप टेन वेटेज वाला कंपनीज है जिसके अंदर निफ्टी का ऑलमोस्ट सिक्सटी परसेंट के आसपास वेटेज है, उसके ऊपर तो डेफिनेटली आपको नजर रखने की ज़रूरत है, क्योंकि अगर हम बात करें मार्केट का, अगर हम, अ, मूव हुआ पॉजिटिव साइड में या नेगेटिव साइड में, सबसे पहले आपको मूवमेंट देखने को मिलेगा ये सारे इंपॉर्टेंट शेयर्स के ऊपर, जैसे कि रिलायंस इंडस्ट्री। जैसे कि आपको याद होगा फ्राइडे के दिन जब मार्केट गिरा था, ये दस में से एटलीस्ट सात आठ शेयर में तो आराम से भारी भरकम गिरावट हमें देखने को मिला था। जैसे कि रिलायंस इंडस्ट्री भी लास्ट डे गिरा था। उसके बाद दोस्तों H D F C bank से लेकर I C I C I bank, Infosys, H D F C, T C S, Kotak Mahindra और लार्सन एंड टुब्रो, ये सारे शेयर में दोस्तों भारी भरकम हमें गिरावट देखने को मिला था लास्ट डे। तो जिस वजह से दोस्तों ये सारे शेयर के ऊपर आपका नजर होना जरूरी है। तो सबसे पहले रिलायंस इंडस्ट्री जिसके अंदर ऑलमोस्ट साढ़े ग्यारह परसेंट का वेटेज है, एच डी एफ सी बैंक जो कि इंडिया का largest private sector bank, I C I C I bank जो कि second largest private sector bank, definitely ये तीन शेयर तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जिसके अंदर निफ्टी का बहुत ज़्यादा वेटेज है। उसको छोड़ के अगर हम बात करें आईटी सेक्टर, ऑब्वियसली यहाँ पे नज़र होना चाहिए Infosys लिमिटेड। नेक्स्ट अगर हम बात करें H D F C, T C S, Kotak Mahindra bank, I T C काफ़ी ज़्यादा चल चुका था लास्ट ट्रेडिंग वीक पे हमने देखा था। उसके साथ साथ एफ एम सी सेक्टर का एक दिग्गज कंपनी हिंदुस्तान यूनिलीवर और लार्सन एंड टुब्रो लिमिटेड। तो ये दस शेयर मैं आपको रिकमेंड करूंगा, कल मार्केट के ऊपर नजर रखना। उसके साथ साथ अगर हम बात करें सेक्टरल वाइज, तो जैसे कि आपको मालूम है लास्ट डे निफ्टी फिफ्टी के अंदर तो गिरावट था। अब निफ्टी फिफ्टी के अंदर गिरावट होने का एक बहुत बड़ा ये भी रीज़न है कि एनबीएफसी और बैंक निफ्टी जो कि लास्ट डे यानी फ्राइडे के दिन भारी भरकम गिरा था, जिसके अंदर मोस्ट ऑफ द वेटेज है निफ्टी का, यानी फाइनेंशियल सर्विस सेक्टर जिसके अंदर आपका बैंक और नॉन बैंक दोनों ही इंक्लूड है, जिसके अंदर कितना वेटेज है ऑलमोस्ट थर्टी सेवन परसेंट के आसपास, thirty six point nine six percent के आसपास। तो ओवरऑल अगर हम बात करें आईटी सेक्टर, यहाँ पे भी काफ़ी अच्छा वेटेज है ऑलमोस्ट चौदह परसेंट के ऊपर, यानी दोनों को अगर हम कैलकुलेट करें तो ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट वेटेज तो यहाँ पे आपको दिख रहा है, ठीक है। उसके साथ साथ आप रिलायंस को ऐड कर लीजिए, तो ये जो दो सेक्टर और रिलायंस दोनों को मिला के ऑलमोस्ट सिक्सटी वन परसेंट का वेटेज यहाँ पे ही हो गया। तो ये जो तीन आपको मैं सेक्टर्स और एक शेयर रिकमेंड किया, इसके ऊपर तो आपका सबसे ज़्यादा नज़र होगा। एक रिलायंस, दूसरा हो गया आपका फाइनेंशियल सर्विस जिसके अंदर आपका बैंकिंग नॉन बैंकिंग दोनों ही आ जाता है, उसके साथ साथ IT sector. Obviously IT sector के अंदर आगे भी गिरने का चांस है, क्योंकि फ्राइडे के दिन हमने देखा था यूएस मार्केट के अंदर भी फिर से गिरावट हुआ था। तो ये कुछ ग्रुप ऑफ स्टॉक्स मैंने आपको बता दिया। अब हम बात करेंगे इंडिविजुअल कुछ स्टॉक्स जो कि फ्राइडे मार्केट क्लोज होने के बाद कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ आया था, सैटरडे के दिन भी कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स आया था, जिसके ऊपर बेस करके वहाँ पे भी आपको काफ़ी अच्छा मूवमेंट। इंडिविजुअल कुछ इंपॉर्टेंट कंपनीज जो कि कल इसके शेयर के ऊपर नजर रखने की आपको जरूरत है। ऑब्वियसली यहाँ पे रिलायंस इंडस्ट्री को तो नंबर वन पे रहेगा, क्योंकि एक तो निफ्टी फिफ्टी का सबसे ज़्यादा वेटेज है, दूसरा दोस्तों इंडिया का इंडिविजुअली लार्जेस्ट कंपनी है। तीसरा अगर हम बात करें, हमने देखा था रिलायंस ने लगातार जो छोटे छोटे पावर सेक्टर की कंपनीज है उसके अंदर एक्विजिशन करा है। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो एक कंपनी है उसके अंदर ऑलमोस्ट जो कि ट्वेंटी परसेंट का स्टेक यहाँ पे पिक किया। और लास्ट डे मैं आपको एक न्यूज़ भी दिया था, सैटरडे के दिन हमारा पीएम यानी मोदी जी ने एक बहुत बड़ा अनाउंसमेंट किया था कि फर्स्ट अक्टूबर के दिन जो कि इंडिया के अंदर फाइव जी सर्विसेज लॉन्च करेगा। उस जो इवेंट में दोस्तों बड़े बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट जैसे कि मुकेश अंबानी जी, उसके साथ साथ गौतम अदानी जी, बड़े बड़े मित्तल सर, ये सारे जो बड़े बड़े टेलीकॉम सेक्टर की बोल सकते हो कि हेड है, ये सब वहाँ पे मौजूद रहेगा। उसके साथ साथ रिलायंस ने ऑब्वियसली यहाँ पे पहले ही इस बार एजीएम में डिक्लेयर कर दिया था कि दिवाली के अंदर जो इंडिया के टॉप कुछ शहर है वहाँ पे दोस्तों ऑलरेडी सर्विस लॉन्च कर दिया जाएगा फाइव जी सर्विस। तो डेफिनेटली इस केस में रिलायंस के अंदर लास्ट डे भी हमने देखा था दो परसेंट के आसपास गिरावट हुआ था, इंपॉर्टेंट लेवल ब्रेक किया था ढाई हज़ार का लेवल। तो यहाँ पे दोस्तों फिर से एक बाउंस बैक होने का चांस है। तो डेफिनेटली यहाँ पे रिलायंस के ऊपर नजर रखने की आपका जरूरत है। नेक्स्ट अगर हम बात करें टीसीएस, तो टीसीएस भी लास्ट डे हमने देखा था लेवल ब्रेक किया था। साथ ही साथ मैं आपको पूरा का पूरा आईटी सेक्टर यहाँ पे रिकमेंड करूंगा जिसके ऊपर आपका कड़ी नजर होना चाहिए। कल जब बाजार ओपन होगा शार्प नौ बज के पंद्रह मिनट पे कुछ ना कुछ धमाका यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। ये भी निफ्टी फिफ्टी में जो कि टॉप टेन वेटेज वाला शेयर में से है। नेक्स्ट अगर हम बात करें ऑब्वियसली बैंकिंग सेक्टर के ऊपर नजर होना जरूरी है, स्पेशली कुछ बड़े बैंक। यहाँ पे मैं आपको स्पेसिफिक नाम बता देता हूँ, आईसीआईसीआई बैंक, एचडीएफसी बैंक, साथ में यहाँ पे कोटक महिंद्रा बैंक और एक्सिस बैंक को भी ऐड कर लीजिए, क्योंकि ये सारे जो बैंकिंग सेक्टर की कंपनीज है इसमें दोस्तों काफ़ी ज़्यादा गिरावट लास्ट डे हुआ था, स्पेशली बैंक निफ्टी गिरावट के साथ साथ। तो डेफिनेटली ये कुछ चार टॉप बैंक, साथ में पीएसयू बैंक में एसबीआई को ऊपर उठा लीजिए, यहाँ पे भी आपका नज़र होने की ज़रूरत है। अब यहाँ पे चौथा मैं शेयर बोलूँगा आज जो कि शेयर नहीं है, मतलब कल इसका लिस्टिंग होगा, हर्ष इंजीनियर। तो इसका लिस्टिंग डे स्ट्रेटेजी के ऊपर मैं आज मॉर्निंग पे, मतलब संडे मॉर्निंग पे एक वीडियो पोस्ट किया। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो प्लीज़ जाके चेकआउट कर लेना, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, क्योंकि जिन लोगों को अलॉटमेंट मिला उनको कल बढ़िया जो कि यहाँ पे लिस्टिंग गेन मिल सकता है। यहाँ पे मैं आपको लास्ट फाइनल अपडेट दे देता हूँ, शाम को और एक बार दे दूंगा। चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना और पास में बेल आइकन को क्लिक कर देना। तो यहाँ पे आप अपडेट देख सकते हो, आज पौने एक बजे का अपडेट है, twenty fifth of September. Premium चल रहा है forty nine point nine percent. तो यहाँ पे अगर हम पकड़ ले कि कल हो सकता है कि मार्केट गिरावट हो या ना हो, डिपेंड तो करेगा मार्केट के ऊपर, बट अगर मिनिमम थर्टी परसेंट प्रीमियम के साथ भी लिस्ट हो गया तो उस केस में काफ़ी भारी भरकम आपको मुनाफा मिल जाएगा। तो आपका क्या स्ट्रेटेजी होगा उसके ऊपर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, तो प्लीज़ जाके चेकआउट कर लेना। तो दोस्तों आपको क्या लगता है कि कितने प्राइस पे हर्ष इंजीनियर आईपीओ लिस्ट हो सकता है, कमेंट करके कमेंट बताना, मतलब जरूर बताना। मुझे लगता है कि साढ़े चार सौ से लेकर चार सौ सत्तर के बीच में लिस्ट हो सकता है, बट इन केस अगर मार्केट का ट्रेंड पॉजिटिव रहा तो उस केस में पाँच सौ रुपये के ऊपर भी लिस्ट हो सकता है। आप मुझे आपका valuable opinion definitely comment box में शेयर कीजिए। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट है दोस्तों भारती एयरटेल, जो चीज़ अभी मैं आपको बोल रहा था रिलायंस की केस में कि फर्स्ट अक्टूबर मोदी जी ने यहाँ पे फाइव जी सर्विस लॉन्च करेगा इंडिया के अंदर। डेफिनेटली उसका बहुत बड़ा एक फ़ायदा जो कि भारती एयरटेल को भी मिलेगा, क्योंकि ऑब्वियसली रिलायंस जियो हो गया, भारती एयरटेल हो गया, जो कि लगातार एग्रेसिवली इस पर्टिकुलर सर्विसेज के ऊपर काम कर और बहुत जल्दी लॉन्च भी कर देगा। तो डेफिनेटली भारती एयरटेल के ऊपर आपका नज़र होना कल जरूरी है। अच्छा चलेंगे नेक्स्ट शेयर पे जाते आते एक छोटा सा बात बोलना चाहूँगा, आपके पास अगर ट्रेडिंग करने के लिए, इन्वेस्ट करने के लिए DEMAT Account नहीं है, आप चाहे तो UPSTOX जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में अपना DEMAT Account ओपन कर सकते हो। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। यहाँ पे दोस्तों टाटा स्टील, लास्ट में आपको अपडेट दिया था, याद होगा, टाटा स्टील अभी उसका जो मेटल सेक्टर की जितने भी कंपनीज है सारे एक साथ मर्ज होगा। टोटल सात कंपनी जिसके अंदर ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट यहाँ पे चार कंपनी मार्केट के ऊपर लिस्ट भी है। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो last day Tata steel long product के अंदर जिस वजह से तेरह परसेंट के आसपास गिरावट हुआ था, ठीक है, जिस वजह से बेसिकली ये कुछ इंपॉर्टेंट कंपनी है टाटा स्टील और उसके साथ साथ जो भी यहाँ पे छोटे मोटे कंपनीज है टाटा यहाँ पे मेटलिक हो गया, ठीक है, ये सारे कंपनीज के ऊपर आप कल नज़र होना जरूरी है क्योंकि इसका इंपैक्ट आपको कल भी देखने को मिल सकता है। यहाँ पे बेसिकली कोई गिरावट नहीं हुआ था लास्ट डे, यहाँ पे बेसिकली प्राइस एडजस्टमेंट आपको देखने को मिल गई। ये सारे जो कंपनीज है वो जुड़ जाएगा किसके साथ, मर्ज होने के बाद टाटा स्टील लिमिटेड के साथ, ठीक है, जो कि एक बहुत बड़ा कंपनी है, लाखों के लाखों करोड़ के ऊपर इसका मार्केट कैप है, तो इसके ऊपर भी डेफिनेटली नजर होना चाहिए। नेक्स्ट अगर हम बात करें IRCTC, तो IRCTC लास्ट डे दोस्तों बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से गिरावट हुआ था। इवन जो इंपॉर्टेंट लेवल था 700 का, वो लेवल भी ध्वस्त होके नीचे आके क्लोजिंग दिया था IRCTC का शेयर। तो जिस वजह से बेसिकली IRCTC के ऊपर भी नज़र होने की कल ज़रूरत है। अगर इससे नीचे जाता है तो लगभग यहाँ पे साढ़े छः सौ तक पहुँचने का चांस है। फिलहाल अगर आप मार्केट कल रिवर्सल मारता है यानी बाउंस बैक करते हैं तो उस केस में ऑब्वियसली सात सौ के ऊपर जाने का भी बहुत ज़्यादा चांस है। अच्छा, बात करेंगे और एक शेयर बाकी है, बट उसके पहले वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एक जरूर कर देना। ट्राइडेंट लिमिटेड का दोस्तों एक बहुत ही शानदार सा अपडेट आया था लास्ट डे मैं आपको दिखाया था कि ट्राइडेंट लिमिटेड ने एक बहुत शानदार पावर सेक्टर, जी हाँ आपने सही सुना, पावर सेक्टर के ऊपर एक बहुत बढ़िया प्रोजेक्ट ना केवल यहाँ पे करा, मतलब उसको एकदम सक्सेसफुली कंप्लीट भी किया। तो इसका भी इंपैक्ट आपको कल जब बाजार ओपन होगा डेफिनेटली ट्राइडेंट की शेयर के अंदर देखने को जरूर मिलेगा। तो ये कुछ इंडिविजुअल नौ शेयर मैं आपको रिकमेंड करूंगा, कल नजर रखने की जरूरत है। स्पेशली अगर हम बात करें IT sector, banking sector, ये आईपीओ, हर्ष इंजीनियर, रिलायंस इंडस्ट्री, इसके ऊपर तो ऑब्वियसली नज़र होना चाहिए। बड़े कंपनीज है और इसके अंदर अगर मूवमेंट हुआ तो मार्केट के अंदर बहुत बड़ा आपको इंपैक्ट देखने को मिलेगा। बाकी दोस्तों आगे कोई भी अपडेट मिलेगा फटाफट मैं आपको देता जाऊंगा। वीडियो को यहीं पे वाइंड अप करता हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करके रखना फॉर the genuine information. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।
तो दोस्तों अगर आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए DEMAT Account नहीं है तो UPSTOX जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में DEMAT Account ओपन कर सकते हैं, जहां पे आपका ब्रोकरेज फीस ना के बराबर लगता है। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको सिंपली ये चार चीज़ों को तैयार रखना है, आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, एक कैंसिल चेक एंड आपका सिग्नेचर, और आधे घंटे के अंदर आपका DEMAT Account बन जाएगा।